भाइयों बहनों, राष्ट्रीय भाजपा की योजना के तहत आज हम सब स्वर्गीय गिरीश बापट सभागृह में इस विस्तृत कार्यकारिणी के अंदर इकट्ठा हुए हैं। जब मैं यहां आया हूं तब पुण्य नगरी में आया हूं। सबसे पहले छत्रपति शिवाजी महाराज को प्रणाम कर कर मेरी बात की शुरुआत करना चाहिए। ये नगरी तिलक महाराज की नगरी है। यहीं से केसरी को शुरू किया और देश भर में स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, उसको शिवाजी महाराज के बाद पूरे देश में अलग जगाने का काम बाल गंगाधर तिलक ने किया। मैं आज बाल गंगाधर तिलक, बाजीराव पेशवा और वीर सावरकर, ये तीनों महापुरुषों को मनपूर्वक प्रणाम कर कर मेरी बात की शुरुआत करना। आज गुरु पूर्णिमा है। मैं महाराष्ट्र के सभी लोगों को गुरु पर्व की, गुरु पूर्णिमा की मनपूर्वक शुभकामनाएं देना चाहता हूं। भाइयों और बहनों, हम सब जानते हैं कि देश भर में हर प्रदेश के अंदर ये विस्तृत कार्यकारिणी का आयोजन हमारे पार्टी के अध्यक्ष श्रीमान जगत प्रकाश नड्डा जी के निर्देश पर हो रहा है। परंतु महाराष्ट्र की ये पुणे नगरी में विस्तृत कार्यकारिणी का एक अलग स्वरूप भी है, अलग उद्देश्य भी है। हमने विस्तृत कार्यकारिणी देश भर में 2024 के चुनाव के बाद फिर से एक बार हमारे कार्यकर्ता हमारे विजय अभियान में लग जाए, इसके लिए बुलाई है। परंतु महाराष्ट्र के अंदर ये विस्तृत कार्यकारिणी 2014 के चुनाव की समीक्षा के साथ-साथ 2024 की चुनाव की समीक्षा के साथ-साथ 2024 में फिर से एक बार कमल फूल की युति सरकार बनाने के लिए बुलाई और इसलिए आप सभी को निमंत्रित किया है। मैं सबसे पहले आप सभी कार्यकर्ताओं का मनपूर्वक अभिनंदन और आभार पार्टी की ओर से प्रकट करना चाहता हूं। कड़ी धूप के अंदर मैंने महाराष्ट्र के कार्यकर्ताओं को ये चुनाव अभियान के अंदर दौड़ते हुए देखा है, पसीना बहाते हुए देखा है, परिणाम के लिए पल पल जूझते हुए देखा है। और मैं आज कहने आया हूं कि महाराष्ट्र के हर कार्यकर्ता ने परिश्रम की पराकाष्ठा कर कर भारतीय जनता पार्टी को यश दिलाने का काम किया।